ओम नमः शिवाय। जय माता रानी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ rimjhim sharma। दोस्तों, इस साल दिवाली का त्योहार 14 नवंबर को पड़ रहा है। पांच दिवसीय इस त्योहार में हम पूजा करते हैं माँ लक्ष्मी, भगवान श्री गणेश की, श्री महाकाली, श्री महासरस्वती और महालक्ष्मी माता की विशेष पूजा आराधना हम करते हैं। dhanteras के दिन भगवान कुबेर की, धन्वंतरी जी की पूजा आराधना होती है, धन के देवता की। तो इस तरीके से इन तमाम देवी देवताओं की पूजा का विधान होता है दीपावली के त्योहार में। बहुत ही विशेष रखता है महत्व। आर्थिक जितनी हमारी ज़रूरतें हैं माता लक्ष्मी से पूरी होती हैं और ऐसे में पूरे साल हम खुशहाल जीवन यापन करें, इसके लिए इस दिन सभी भक्त जो हैं माता के, वो उनकी पूजा आराधना में रहते हैं। विशेष तैयारियां हम करते हैं दीपावली की। जो हमें तैयारियां करनी होती है वो सामग्रियों की सूची के साथ-साथ सफाई की विशेष तैयारी होती है। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हम अपने घर की सफाई करें, हमारी दुकान है, हमारी जो भी व्यापार की जगह है, हम उन सभी जगहों की सफाई करें और उसमें, उस सफाई में कुछ विशेष बातों का ख्याल भी जरूर रखें। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि इस दीपावली से पहले जब आप मां लक्ष्मी के आगमन की तैयारी करेंगे तो किस तरह की सफाई आप करेंगे, क्या कुछ आपको सावधानी सफाई में और किन चीजों को आपको सफाई में हटाना है, बहुत महत्वपूर्ण है ये जानकारी। तो आप इस वीडियो को जरूर अंत तक देखें। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक भी कीजिएगा, आगे शेयर भी कीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों दिवाली की अगर सफाई की हम बात कर लेते हैं तो सफाई में ध्यान देना होता है। हम सभी जानते हैं कि कहीं मकड़ी के जाले ना घर में लगे हों। ऐसा माना जाता है कि वो दारिद्रता का प्रतीक होता है। तो जब आप घर की सफाई करते हैं तो इन सब चीजों का आपको विशेष ख्याल रखना है। सफाई ये नहीं कोने-कोने की करनी चाहिए दीपावली की अगर सफाई हम कर रहे हो तो, और हर कोने को साफ रखना चाहिए। दोस्तों कहाँ होता है माँ लक्ष्मी का वास? साफ सफाई जब हम करते हैं तो जैसा मैंने आपको बताया हर कोने की सफाई, लेकिन आपको अब दीपावली से पहले क्या वो चीजें हैं जो घर में बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए साफ सफाई के बाद? सबसे पहली चीज, टूटा हुआ कोई भी कांच का सामान आपको अपने घर में बिल्कुल नहीं रखना है। जब भी आप दिवाली की सफाई करें, आप देख लें आपके घर में कोई क्रॉकरी सेट में कुछ टूटी हुई चीजें हैं, आपके यहाँ पर आपने कुछ क्रिस्टल की चीजें रखी है, डेकोरेटिव पीसेस, वो अगर टूटी हुई हैं, शीशा अगर आपके विंडो का या दरवाजे का टूटा हुआ है, या फिर ड्रेसिंग टेबल का शीशा कहीं से टूटा चटका हुआ है, आप बहुत ध्यान से उन तमाम टूटे हुए शीशों को हटाएंगे और उसको रिप्लेस करके आप नया लगवाएं। दीपावली में टूटी हुई कांच घर में सफाई में बिल्कुल हटा दें आप, इस बात का ध्यान रखें। माँ लक्ष्मी इससे नाराज होती है अगर इस तरह के घर वो देखती हैं, वहां माना जाता है माँ लक्ष्मी कदम नहीं रखती हैं इस तरह की चीजों को देखकर, तो ये सावधानी आप जरूर रखें।
दीपावली की सफाई में दूसरी वो चीज़ जो बहुत महत्वपूर्ण है आपको हटा देनी चाहिए अपने घर से, कोई भी पुराने खराब उपकरण। घर में बहुत तरह के हम आजकल गैजेट का इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो मोबाइल हो, चाहे वो पुराना खराब पड़ा टीवी हो, पंखा हो, कूलर हो, आपका एसी खराब पड़ा है, आप किसी भी तरह के अन्य इलेक्ट्रॉनिक गैजेट, कोई प्रेस आपका आयरन खराब है या फिर किचन में आपका मिक्सर खराब है, जूसर ग्राइंडर कुछ भी खराब है, ऐसे किसी भी उपकरण को आपको नहीं रखने चाहिए घर में। आप दीपावली से पहले इन चीज़ों को ज़रूर हटा दें। अगर वो चीज़ें ख़राब हैं तो आप उसको ठीक करा के इस्तेमाल में ले आएँ, लेकिन अगर वो बिल्कुल ख़राब है, आपने रखा हुआ है कि इसको निकाल देंगे कभी निकाल देंगे, ऐसा ना सोचें। दिवाली की सफाई में इन चीज़ों को आप ज़रूर निकाल दें। दोस्तों, तीसरी महत्वपूर्ण चीज़, दिवाली की सफाई में आपको क्या करना है, घर में किसी भी प्रकार की कोई भी खंडित प्रतिमा, मूर्ति हो, चाहे वो डेकोरेटिव मूर्ति में से हो, आइटम हो, या फिर आपकी पूजा स्थल पर भगवान की कोई तस्वीर, कोई फोटो, प्रतिमा खंडित हो, टूटी हो, आप उसको बिल्कुल हटा दें दिवाली की सफाई में। बहुत ज़रूरी है, ये घर में बहुत नकारात्मक ऊर्जा लेकर आती हैं। खंडित मूर्तियों की पूजा हमें बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, तो ये काम भी आप ज़रूर करें। हाँ, दिवाली के शुभ अवसर पर धनतेरस और कई मुहूर्त मैंने आगे कई वीडियोस में बताए भी हैं। शुभ मुहूर्तों में आप खरीदारी ज़रूर करें भगवान की मूर्तियों की और तमाम चीज़ों की खरीदारी करें, लेकिन खंडित अगर मूर्ति है तो उसे हटा दें। दिवाली की सफाई में एक और चीज़ जो अगर आपके घर पे ख़राब है, बंद पड़ी हुई है घड़ी, हम सभी जानते हैं बंद घड़ी कभी भी घर पे हमें नहीं रखनी चाहिए, बहुत ही ज़्यादा नकारात्मकता वो आपके जीवन में लेकर आती है। कहते हैं कि आपके जीवन का पहिया रुकता है उसी तरीके से जिस तरीके से घड़ी रुकी हुई है, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर आपके घर में कोई घड़ी बंद पड़ी है, उसमें बैटरी लगानी है, कोई रिस्ट वॉच है, उसमें किसी तरह की परेशानी है, आप उसको ठीक करवा करके इस्तेमाल में ले आएं। और ऐसी चीज़ है अगर वो टूट फूट गई है, आप चाहते हैं उसे फेंकना, आप ज़रूर उसे फेंक दें। ये भी आपको ध्यान रखना है दिवाली की सफाई में। दोस्तों, एक अन्य महत्वपूर्ण चीज़ हम सभी जानते हैं, जूते चप्पल घर में कभी भी फैला के नहीं रखने चाहिए। ज़्यादा पुराने अगर जूते चप्पल हैं, हमें उनको बहुत दिनों तक रखना भी नहीं चाहिए घर में, वो भी नकारात्मकता लेकर आते हैं आपके जीवन में। तो ऐसे में दिवाली की सफाई में अगर आपने बहुत पुराने जूते चप्पल रखे हुए हैं कि कभी इस्तेमाल करेंगे या किसी को दे देंगे कभी, तो आप दिवाली की सफाई में ऐसा ज़रूर कर लें। अगर कोई ऐसे जूते चप्पल है जिसको आप यूज़ करना चाहते हैं ठीक करवा के, आप उसे ठीक करवा कर रखें, और अगर पुराने हैं तो आप उसे किसी को दान में दे दें। जूते चप्पल का दान करना बहुत महत्वपूर्ण है और बहुत शुभता लेकर आता है, लेकिन घर में जूते चप्पल फैला कर रखना, खास तौर पर दरवाजे के सामने फैला कर रखना, आपके घर में नकारात्मकता लेकर आता है। माता लक्ष्मी इससे आपसे नाराज हो सकती हैं। माता लक्ष्मी ऐसा माना जाता है कि जिनके दरवाजे पर जूते चप्पलों का ढेर है वो अंदर कैसे आएंगी, तो ऐसे में आप ये चीज जरूर करें दीपावली की सफाई में। दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको दे दूं, हम सभी ये जानते भी हैं और करते भी हैं, लेकिन अनजाने में कई दिनों तक हम रख लेते हैं टूटे हुए बर्तन। आजकल तमाम तरह की परेशानियां स्टील के बर्तनों में खास तौर पे आती है और किचन में सबसे ज़्यादा हम स्टील के बर्तन इस्तेमाल करते हैं। तो शीशे का मैंने आपको बता दिया, क्रॉकरी भी अगर हो आपको हटा देनी है, अगर टूटा हुआ हो, चटका हुआ भी हो, किसी भी अन्य तरह की चीज़ हो, अगर शीशे की और चटकी हुई टूटी हुई हटा देनी है। उसी तरीके से किचन में अगर कोई स्टील का बर्तन या अन्य तरह का कोई बर्तन है, प्लास्टिक का भी है, प्लास्टिक के बर्तन कई बार क्या होते हैं कि हल्के से जल गए, माइक्रोवेव में थोड़े से गल गए, इस तरह की परेशानी वाले भी अगर बर्तन हैं आपके किचन में, स्टील में, वो चटक जाती हैं, तो ये तमाम बर्तन आपको दिवाली की सफाई में ज़रूर निकाल देनी है। इससे भी घर में अशुभता रहती है, दुर्भाग्य बढ़ाता है ये। तो शुभता के लिए, माँ लक्ष्मी के स्थिरवास के लिए आपको ये तमाम चीज़ें ध्यान रखनी है इस दीपावली, आप ज़रूर करें। उसी तरीके से टूटे फूटे फर्नीचर, कई बार क्या होता है कि हम बहुत सारी चीज़ें, मैंने पहले भी बताया जैसे आपको, कि रखते हैं कि हम इसे ठीक करवा लेंगे, इस्तेमाल में करेंगे, लेकिन वो समय बीत जाता है, फिर हम करवाते नहीं, हम उसके बदले नई चीज़ें ले आते हैं और वो टूटी हुई चीज़ कहीं ना कहीं हमारे स्टोर रूम में, कहीं कबाड़ जहां हम रखते हैं या छत पर, बहुत ऐसा होता है देखने में आता है कि छत पे हम कबाड़ का अंबार लगा देते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। टूटे फर्नीचर अगर आपके घर में है, आपने कहीं भी रखे हैं, या तो उसे ठीक कर इस्तेमाल में ले आए, किसी को दे दें आप, अगर आप नहीं चाहते हैं इस्तेमाल करना, थोड़ा बहुत टूटा है तो, लेकिन आप उसको घर में ना रखें। और मैं तो ये भी कहूँगी कि किसी को ना दें, वो किसी के जीवन में दुर्भाग्य लेकर ही आएगा, तो आप उसे ठीक करवा लें या उसको डिस्पोज कर दें, उसको फेंक दें कबाड़ में। एक अन्य बात जो मैंने अभी बताई कि छत पे, छत पे कभी भी कबाड़ ना जमा करें, ये भी बहुत ज़रूरी है। हमने अपने घर की सफाई कर ली अंदर अंदर और जो कबाड़ बचा हमने जाकर उसे छत पे कोने में जमा कर दिया, ये बिल्कुल नहीं करना है। दिवाली की सफाई में आपको हर कोने को, मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया, हर कोने को साफ करना है। तो छत भी आपके घर का हिस्सा है। छत के चारों कोनों में माँ लक्ष्मी देखेंगी वो कि किस तरह की सफाई है, भगवान का, देवताओं का वास होता है हर कोन में। तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है कि छत पे कबाड़ जमा करना है। छत को भी आप बिल्कुल क्लीन रखेंगे कि दिवाली के दिन आप बड़े सुंदर से उनमें दिए प्रज्वलित कर सकें। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ ये जानकारियां आपके लिए उपयोगी साबित होगी। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। साफ सफाई हम कर रहे हैं लेकिन आधी अधूरी ना करें, पूरी तरीके से करें। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, उन्हें अपने घर में स्थिर वास करने के लिए हम आमंत्रण दें और माँ आए और स्थिरता से हमारे घर में वास करें। दोस्तों दिवाली 2020 एक प्लेलिस्ट मैंने बना दी है आप सभी के लिए, वहां पर आप जाकर तमाम वीडियोस, dhanteras और तमाम जो व्रत त्योहार उसके बाद पांचों दिन पड़ेंगे इस पांच दिवसीय महापर्व में, आप सभी की जानकारियां, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और जो भी इंपॉर्टेंट जानकारियां हैं वो आपको वहां मिलेंगी। तो उन तमाम जानकारियों के लिए आप एक बार प्लेलिस्ट में भी जाएं और तमाम वीडियोस मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर करूंगी, आप वहां से भी देख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा। इसी तरह की जानकारियों के लिए चैनल पर बने रहें।
और तमाम व्रत त्योहारों की जानकारियां यहाँ आपको मिलती रहेंगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी दोस्तों।